नमस्कार साथियों, मैं आपका दोस्त दिपंकर समध्दार चार्टर्ड अकाउंटेंट, कॉर्पोरेट, टैक्स और फाइनेशल और बिजनेस प्लानर आप लोगों के सामने एक ऐसा इंपोर्टेंट टोपिक लेकर आया हूँ, जो कि हमारे लिए बहुत रोजमर्रा हो गया है, हमारे चर्चा का विशेश विशे हो गया है, अगर हम GST सबसे ज़्यादा चर्चा का विशे रहा होगा तो GST के बाद ये वाला पॉइंट, GST के सम् सुविधा के लिए वीडियोज बनाते चलूंगा, मेरे आधरनी एक लाइंट लोगों के लिए आज का ये टॉपिक, जो ये कहता है कि क्या हम कैश में सेल दिखाएंगे, तो GST में कोई लाइबिलिटी आएगी, ये बहुत मिक्शर वाला कंसेप्ट लोगों के अंदर में भूम रहा है क्योंकि लोग ना income tax और GST ये दोनों चीज़ों को combination में लेकर चल रहे हैं और इसका provision इसमें मिक्स हो जा रहा है और उसका इसमें मिक्स हो जा रहा है, मैं आपको आज पहले GST के संबंद में cash sale के बारे में बताना चाहता हूं, घ्यान से सुनियेगा, सबसे important अगर हमारा business ऐसा है कि जो retail में काम करता होगा, जो खुद्रे और retail customers लोग को deal करता है, entertain करता है, तो हम उनको माल बेच सकते हैं कि नहीं बेच सकते हैं cash में, आप बिलकुल cash में माल बेच सकते हो, वो खरीच सकते हैं कि नहीं सकते हैं, उसके उपर हम लोग अगले वीडियो में बात करेंगे, तो अगर आपका समान ऐसा है कि आपको retail में माल बेचना पड़ता है और बेचने की आवशकता पड़ती है, तो आप बिलकुल retail में माल बेचिए, cash में बिल आप फार सकते हैं, GST की जो invoice होती है, वो invoice के बारे में maximum query रहता है कि क्या हम GST का invoice फारें, और फ same invoice बनाना पड़ेगा, format में कोई भी changes नहीं आएगी, आपको उसमें informations पूरे वही डालने हैं, अगर जो वेक्ति आपसे खरीदने आ रहा है, वो कोई भी अपने बारे में नाम, पता या जगे का information देता है, तो उस information को आप तुरंत उसमें डाल दीजे, तो हमारा जो format का requirement है वो item description पूरा complete होना चाहिए, GST के जो हमने charge किया है और percentage वो सही होना चाहिए, जो कि आपके normal software से आप बिलकुल करते होंगे, तो हमारा item description सही हो गया, हमारा party और customer का detail जितना पता था उतना डाल दीजे, क्योंकि cash वाले में वो ज़्यादा बात सुनेगा नहीं, अगर मेरा नाम दिपंकर समझदार है, तो मैं ये भी बोल सकता हूँ कि लिखो ना यार, दिपंकर नाम से लिख दीजे, और mobile number कोई जरूरी नहीं कि सामने वाला देने वाला है, आपको कोई भी सामने वाले का KYC मांगने की जरूरत नहीं पढ़नी चाहिए, आप लेकिन courtesy जरूर रख ताकि उनको आपको दिया गया जो JST है, भले वो cash sale पर क्यों ना हो, उनको उस चीज़ का credit मिले, आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा, हमने sale किया, हम okay हो गये, लेकिन सामने वाला अगर purchase किया है, उनके पास में JST bill है, और JST number भी है, और आपन उसमें JST number mention नहीं करते हैं, तो ये गलती है, किसी की भी गलती हो, लेकिन as a वैपारी, as a seller, हमारा ये जिम्मेदारी बनता है, कि हम सामने वाले से जरूर एक बार पूछें कि क्या आपका JST number है, और है, तो बिलकुल डालें, जो जो information है आप बिलकुल पूछें, कुछ लोग ऐसा बोलते हैं, कि हमारे पास, cash में इतने सारे लोग आते हैं, कि हम उनका detail तक पुछना भूल जाते हैं, हम लोग क्या करें, समझ में नहीं आता है, तो मैं आपको बताओं दोस्तो, softwares, fast track softwares, real time softwares available हैं, जिसमें 2-3 information डालते हैं, जैसी आप click करते हो, तुरंत बिल निकल आता है, at least information feeding proper रखिये ऐसे problems कहां पर होते हैं, generally मैं आपको बता दूँ, सबसे हौचपोच दुकाने अगर मैंने देखी न, तो जैसे car parts, auto parts वाले दुकाने रहती हैं, जहां पर mechanic लोग आते हैं, और ये दे दो, वो दे दो, बहुत सारे valve दे दो, कहीं bulb दे दो, कहीं गाड़ी का lamp दे दो, ऐसे का सब में कोई record कोई मांग ले, हम लोग दे पाएं, तो billing का section, एकदाँ fast track software रखे, दो information डाले, जितने देर में बात कर रहे हैं, उतना देर में अगर हम लोग feed करें, तो तुरंथ हो सकता है, हमने अपने अलग-अलग learnings में सीखा है, कि हम लोग को disruptive solutions, disruptive technologies को use करना चाहिए, और मैं बता दू, हम लोग high tech age में हैं, इंडिया में सबसे best software developer companies हैं, जो पूरी दुनिया में अपना नाम रखते हैं, सबसे ज़्यादा turnovers भी, इंडिया वाले लोग create करने का दम रखते हैं, एक से एक skilled softwares available हैं, आप fast track software use करिए, मैं तो यहां तक बोलता हूँ कि कई सारे हमार seller's loan को, अपने sales mail लोग को mobile application तक दे देना चाहिए, कि अगर billing के लिए अगर वो दूर खड़ा हुआ है, counter से दूर है, information तूरंत डाले, वहां से button दबा दे, तो उधर से print निकल जाए, क्यों नहीं हो सकता, अगर चाहें तो हो सकता है, बहुत महेंगा नहीं होता, लेकिन जो समय बचता है न, उसका कोई हिसाब नहीं, अगर आपके पस 10 employee है, 10 employee अगर दिन भर में 20-20 minute बचाते हैं, 200 minute बचता है, उस 200 minute में जो additional sale कर लेगा, वो आपके working capital और goods turnover में काफी help कर सकता है, तो मैं वापस अपने topic पर आता हूँ दोस्तो, आप cash sale बिलकुल कर सकते हैं, उसमे JST का proper bill फाड़िये, पूरी accounting करिये, government को बराबर JST pay करिये, एक important बात यहाँ पर और जोड देता हूँ आपनों के लिए, stock का maintenance आपके software में, या फिर जो भी आपकी तरीका है, stock maintain करने का real time, वो बहुत अच्छे से maintain करियेगा, ताकि कहीं पर भी हमारे पास माल 100 unit आया, और हम ब्लंडर न हो जाए, ये ब्लंडर आप नहीं करेंगे, हो सकता है कि आपने purchase का कुछ entry करना छोड़ दिया, हो सकता है आपने sale का कुछ जादा entry कर दिया या गलती से double हो गया, तो ऐसे accounting mistakes को भी हमारे business में extreme serious issue मानके चलिएगा, internal audit या internal check का system जरूर रखिएगा, costing बहुत nominal होत होती है, अगर सही सोच से business को streamline करने की बात बोलेंगे, तो कहीं कोई परिशानी नहीं आने वाली, एक बार फिर से JST में cash sale आप बिलकुल कर सकते हो, limit की बात पूछी जाती है, कोई limit नहीं है, आपका goods के हिसाब से आप कितना cash sale normally करते हो, ये कोई भी assessment officer समझ जाएगा, आप आप जो explain कर सकते हो, वो काम 100% कर सकते हो, तो दोस्तों, आज का insight ये है, कि JST में cash sale अगर आप करते हो, उसकी bill properly फाड़िये, ऐसा नहीं कि सोच समझ के बार में फाड़ रहे हैं, software रखिये, रोज का रोज काम को निप्टाइए, बहुत जादा समय नहीं लगेगा, आप एक subscribe करते हैं, like करते हैं, comments करते हैं, मुझे करनाटका से और काफी सारे जगा से call आते हैं, कि मुझे कुछ information चाहिए, मैं हमेशा कोशिश करता हूँ, कि comments में जो आपके queries रहती हैं, उसको तुरण solve कर दूँ, मेरे clients के call को भी मैं वीडियो में convert करने की काफी सारी कोशिश कर रह तो आपके suggestions मेरे लिए anytime welcome है, और अगर आप